क्लास नाइन चैप्टर नमबर 24 मेजर ऑफ सेंडर टेंडेंसी एक्सराइज 24.1 स्टार्ट करेंगे फ्रॉम क्वेश्ट नमबर 19 इसका आपको मीन दे रख है एम आपको प्रूब करना है कि यह स्टेटमेंट आपकी क्या होने चीए बराबर जीरो अगर इन उब्जर्वेशन का एम इस मीडियन है यहां पर आपकी टोटल उब्जर्वेशन कितने हैं 6 तो एकॉर्डिंग टो फॉम्बला एम किसके बराबर होगा सम ऑफ ऑफ उब्जर्वेशन डिवाइड बाइड बाइड वाहां जाके मल्डिव लाए तो इन 6 टर्म का सम क इसके बराबर आगया 6 एम के यहां पर आपको प्रूव करना है इस स्टेट्मेंट बराबर जीरो हम क्या करेंगे लेंगे x1-m x2-m x3-m x4-m x5-m plus x6-m x1 वाली टर्म को क्या करेंगे सेपरेट करेंगे और एम वाली टर्म को सेपरेट करेंगे तो x1 से लेगे x6 हमने एड कर दिया इन सारे –m में से मैंने – को ले लिया तो 6 टैप्स टैप्स को आट करोगे तो एक या बन गया – 6m और इन सब की वैल्यू क्या है 6m है तो यही आपको क्या करना था प्रूफ तो यह हो गया हमारा question number 19 का solution question number 20 duration of sunshine in Amrissa for first 10 days of August 1997 is reported by the metrological department RS given below find the mean and verify that sigma i goes to 1 से लिके 10 sum क्या करेंगे mean निकालेंगे तो mean का formula क्या होगा sum of observation divided by total number observation तो हम सब क्या करेंगे इन सबको add करेंगे और divide by 10 इन सबको add करने के बाद आपका कितना आगया 56 divided by 10 तो आपका कितना आगया 5.6 second आपको निकालना है इसकी value 0 आने चाहिए यहाँ पर आपको टेरा क्या क्या सिग्मा आई गोस्टू 1 से लिए 10 एक्साई माइनस एक्स बार एक्स बार मतलब हमारा mean और एक्साई मतलब यह हमारे observation आई की value 1 से लिए 10 क्योंकि आपना वाए total data कितना है 10 अगर मैं आई के लिए 1 डालूंगा तो x1 माइनस x1 मतलब हमारा जो first data x2 मतलब second data तो ऐसे हमारा क्या अगर 10 टक चलेगा तो हम क्या करेंगे एक्साई मतलब यह लिए observation 9.6 माइनस 5.6 5.2 माइनस 5.6 तो ऐसे हम 10 टक data निकालेंगे और अगर हम इस सबको add करते है positive value तो positive value हमारे बंदे 16.8 और negative value को add करेंगे तो हमारे कितना है का माइनस 16.8 दोनों को add करेंगे तो both are same time with opposite sign तो they are cancel out तो आंसा कितना गया 0 और यही आपको क्या करना था प्रूफ तो यह होगी है हमारा question number 20 का solution question number 21 find a value of n and x bar in each of the following cases यहाँ पर आपको first data दे रखा है i की value 1 से लेके n तक x i-12 बड़ाबर है minus 10 i की value 1 से लेके n तक x i-3 बड़ाबर है 62 सबसे पहले हम इसको open करेंगे x i की value के है 1 से लेके n तक 1 2 3 dot dot n तक इस जीगलू minus 10 x 40 term को separate किया तो x1 plus x2 plus x3 dot dot xn और minus 12 को हमाँ add करेंगे तो minus को में लेके 12 plus 12 plus dot dot 12 बड़ाबर है minus 10 और है हमारा submission तो यह सिग्मा of x सिग्मा का मतलब होता है कि यह हमारा क्या submission हो रहे है minus 12 को मल लोंगा तो यह 10 टक खोलेंगे बड़ाबर है 62 x1 x2 x3 वारी term को हम separate route करेंगे और minus 3 वारी term को separate route करेंगे यह आपका यह सिग्मा एक्स माइनस ओफ 3 एन बड़ाबर है 62 अभी इन टॉनटम को हम सॉल्व करेंगे बाई using elimination method तो फर्स को हम सब्ट्रैक करें रहे हैं from second तो सिग्मा एक्स माइनस थी एन है number of data तो मीन कैसे निकलेगा समों observation डिवाइड पर टोटल observation तो 86 को 8 से डिवाइड करोगे तो आपका कितना है गा 10.75 तो यह हो गया हमारा question number 21 का first part का solution number second i goes to 1 से लेके n x से माइनस 10 बड़ाबर है 30 i goes to 1 से लेके n x से माइनस 6 बड़ाबर है 150 सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे आई के लिए 1 से लेके n टक पूट अप करेंगे तो x1-10 x2-10 xn-10 बड़ाबर है 30 x4 को separate out किया तो वह हमारा बन गया sigma x-10 and बड़ाबर है 30 second equation को open किया तो xy-6 x2-6 dot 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 xn-6 बड़ाबर है 150 x4 को separate out करोगे तो वह बन गया sigma x-6 and बड़ाबर 150 दोनों को हमने solve किया तो सब्ट्राइक किया फर्स्ट विक्रेशन को from से तो n आपका कितना आगे 30 इसको आप अगें पुट अप करोगे फर्स्ट विक्रेशन में जिससे हमारी sigma x value आ जाएगी mean हमारा क्या होता है sum of observation divided by total observation sum of observation कितना है 330 total number observation कितना है 30 तो 330 को 30 से divide करोगे तो 11 आएगा तो यह हो गया हमारा solution question number 22 the sum of the deviation of set of n value x1 x2 dot dot or xn major from 15 and minus 3 or minus 90 and 54 respectively find a value of n and mean तो हमेशा यह रखना sum of deviation का formula क्या होता है sigma i goes to 1 से लेके n x i minus mean बडाबर है sum of deviation m होता है मारा mean तो यहां पर आपको mean दे रखा है 15 तो minus 15 आएगा minus 3 है तो हमारा क्या है प्लस 3 आएगा क्योंकि sign आपका क्या हो जाएगा change हो जाएगा तो यहां पर हमने सबसे पहले क्या कि आपको given है i goes to 1 से लेके n x i minus 15 बडाबर किसके बडाबर है minus 90 के इसको हम open करेंगे तो आपकी एटम बनेगी second आपको दे रखा है i goes to 1 से लेके n x i plus 3 बडाबर 54 इसको open करेंगे तो आपकी एटम बनेगी अब हम first को subtract करेंगे from second तो हमारा n कितना आगया 8 इसको हम again put up करेंगे question number 1 तो हमारा sigma x c value आगे 30 आपको पता है कि mean क्या होता है sum of observation divided by total observation तो 30 upon 8 that is equal to 15 by 4 तो यह हो गया हमारा solution question number 23 find the sum of deviation of the variant value from their mean आपको पता है कि deviation का formula क्या होता है deviation हमारा निकलता है x i minus of m x i मतलब जो आपका data दे रख है m मतलब mean तो सबसे बहले हम क्या करेंगे mean निकालेंगे यह पर आपको six number दे रखे है उन सबका हम क्या निकालेंगे सबसे बहले mean तो sum of number divided by total numbers तो आपका कितना आगया 7 अब इसी को हम क्या करते चलेंगे माइनस करेंगे data से तो three minus seven plus four minus seven plus six minus seven plus seven minus seven plus eight minus seven plus fourteen minus seven क्योंकि आपको यहाँ पर sum of deviation निकालने यह चीज हमारी किलाती है deviation बड़ अगर हम इसको add कर देंगे तो वो हमारा निकल जाएगा sum of deviation तो यह हमारा answer कितना गया 0 तो यह होगे हमारा final answer question number twenty-four if x-bar is the mean of the ten natural numbers so that xy minus x-bar plus x2 minus x-bar plus dot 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 x10 minus x-bar बड़ाबर है 0 तो सबसे वहले हम निकालेंगे mean mean का formula क्या होता है the mean बड़ाबर होता है sum of observation divided by total observation total observation कितने है 10 यह चीए divide है तो वहाँ जाके multiply तो इन सारे observation का sum किसके बड़ाबर आगे 10 into x-bar इसको आपने माल दिया first equation left-hand side आपको देर रखे x1 minus x-bar plus x2 minus x-bar plus dot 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 x10 minus x-bar अगर हम x1 वाली वाली इस separate करें तो x1 plus x2 plus x3 up to 10 terms minus of x-bar plus x-bar up to 10 term तो यह आपका क्या निकल गया 10 x-bar इन सबको add करोगे यह भी आपका क्या अगर 10 x-bar तो बोथ हार same term with opposite sign they are cancelled out तो हां से कितना गया 0 और यह आपको क्या करना था proof तो यह होगे हमारा question number 24 का solution तो यह थे आपके exercise 24.1 के question का solution तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे रहे है इस वीडियो को like करें comment करके जूरू बताएं और further solution देखने के लिए आपको नेक्स वीडियो में